So hey guys, welcome back to my channel. आज का वीडियो है ज्ञानपीठ अवार्ड। गाइस अभी रिसेंटली ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया है 2020 का और 2021 का। तो किस पर्सन को दिया गया है, किस लिए दिया गया है, ये सारे पॉइंट्स आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। और गाइस ये जो अवार्ड है ये 1965 से देना स्टार्ट किया गया था, तो 1965 से लेके 2021 तक की पूरी लिस्ट आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। और गाइस कुछ बेसिक पॉइंट्स भी हम देखेंगे ज्ञानपीठ अवार्ड से रिलेटेड कि ज्ञानपीठ अवार्ड किसको दिया जाता है, किस लिए दिया जाता है, ये सारे पॉइंट्स हम इस वीडियो में कवर करेंगे। ओके, तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है आपके लिए, तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं गाइस कि ज्ञानपीठ अवार्ड जो है गाइस ये किसको दिया जाता है। तो ये अवार्ड जो है गाइस ये राइटर को दिया जाता है, लेखक को दिया जाता है उसके आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए। किसमें? लिटरेचर में। लिटरेचर में आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए ये अवार्ड दिया जाता है। ये जो अवार्ड है गाइस ये भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा दिया जाने वाला सबसे oldest and highest Indian literature award है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। और गाइस ये जो अवार्ड है ये केवल इंडियन लैंग्वेज में लिखने वाले इंडियन राइटर को ही दिया जाएगा, ऐसा एक कॉन्स्टिट्यूशन में कहा गया, एक संविधान में कहा गया है कि ये अवार्ड केवल इंडियन लैंग्वेज में लिखने वाले इंडियन राइटर को ही दिया जाएगा। तो वो कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन है, वो कौन सा संविधान है? तो एट शेड्यूल, एट शेड्यूल में ऐसा कहा गया है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है कि एट शेड्यूल में इस अवार्ड के बारे में बात की गई है, ठीक है। और गाइस ये जो अवार्ड है ये मरणोपरांत को नहीं दिया जाएगा, जिनकी डेथ हो जाती है उनको ये अवार्ड नहीं दिया जाएगा, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। चलिए अब हम बात करते हैं ज्ञानपीठ अवार्ड को कब इस्टेब्लिश किया गया था, कब इंस्टीट्यूट किया गया था। तो 1961, 1961 में शाहू शांति प्रसाद के द्वारा इस अवार्ड को इंस्टीट्यूट किया गया था, ठीक है। रिवॉर्ड की हम बात करें तो गाइस क्या क्या रिवॉर्ड होगा, तो 11 लाख प्राइज मनी और ब्रॉन्ज रिप्लिका ऑफ सरस्वती, एक सरस्वती देवी की मूर्ति और 11 लाख प्राइज मनी इस अवार्ड की है। तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। और ये अवार्ड जो है कब देना स्टार्ट किया गया था, तो ये अवार्ड 1965 में देना स्टार्ट किया गया था। और सबसे पहले किसको दिया गया था, तो जी शंकर कुरूप को ये अवार्ड दिया गया था, ठीक है। किस लैंग्वेज के लिए ये अवार्ड दिया गया था इनको, तो मलयालम लैंग्वेज के लिए ये अवार्ड इनको दिया गया था, ठीक है। इन्होंने मलयालम लैंग्वेज में एक बुक लिखी थी, उस बुक का नाम है द बैम्बो फ्लूट, ठीक है, the bamboo flute collection of poem. तो इस बुक के लिए गाइस इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था, ओके। तो ये पॉइंट आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। और गाइस 1965 से लेके 1981 तक ये अवार्ड जो है गाइस सिर्फ लेखकों को उनके आउटस्टैंडिंग वर्क के लिए ये अवार्ड दिया जाता था। चलिए अब हम बात करते हैं गाइस कि सबसे पहली महिला कौन सी थी जिनको ये अवार्ड दिया गया था, तो इसका आंसर होगा आशा पूर्णा देवी। आशा पूर्णा देवी को ये अवार्ड दिया गया था सबसे पहले।
और किस ईयर में दिया गया था? तो 1976 में इस अवार्ड को दिया गया था, ठीक है। और किस लैंग्वेज के लिए दिया गया था? तो बंगाली लैंग्वेज के लिए ये अवार्ड दिया गया था, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट भी आपको याद रखना है। और गाइस इंग्लिश लैंग्वेज के लिए सबसे पहले किसको ये अवार्ड दिया गया था? तो अमिताभ घोष को दिया गया था, ठीक है। अमिताभ घोष को ये अवार्ड दिया गया था सबसे पहले किस ईयर में? 2018 में, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि 2018 में अमिताभ घोष को इंग्लिश लैंग्वेज के लिए अवार्ड दिया गया था, ठीक है। अमिताभ घोष जो हैं ये इंग्लिश राइटर हैं, तो इनको ये अवार्ड दिया गया था। चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पे 2020 का। तो 2020 का कौन सा एडिशन है? फिफ्टी सिक्स्थ एडिशन है। और किसको दिया गया है? तो नीलामनी फूकन को यह अवार्ड दिया गया है। किस लैंग्वेज के लिए? तो आसामी लैंग्वेज के लिए यह अवार्ड दिया गया है, ठीक है। 2021 की हम बात करें गाइस तो 2021 में किसे दिया गया है? तो दामोदर मोजो को यह अवार्ड दिया गया है। किस लैंग्वेज के लिए? तो कोंकणी लैंग्वेज के लिए ये अवार्ड दिया गया है रिसेंटली। तो ये दोनों अवार्ड जो है अभी रिसेंटली दिया गया है, तो ये आपको याद रखना है, ओके। चलिए अब मैं आपको पूरी लिस्ट दिखा देती हूँ 1965 से लेके 2021 तक की पूरी लिस्ट मैं आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए गाइस यहाँ पे स्क्रीन पे यहाँ पे ईयर मेंशन किया गया है, रिसिपेंट मेंशन किया गया है और लैंग्वेज मेंशन किया गया है। किस लैंग्वेज के लिए ये अवार्ड दिया गया है ये भी यहाँ पे मेंशन किया गया है, ठीक है। और ये जो अवार्ड है गाइस ये हर साल दिया जाता है और अब तक ये जो अवार्ड है कितना हो गया है तो टोटल सिक्सटी टू अवार्ड दिया जा चुका है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पे 1965 से लेके 2021 तक की पूरी लिस्ट मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ। चाहे तो आप इसको नोट कर सकते हैं और स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये आप पूरा देख सकते हैं। ये जो टॉपिक है गाइस ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही यूज़फुल है। हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये पूछा जाता है। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की अगर आप प्रिपरेशन करते हैं तो डेफिनेटली आपको इस टॉपिक से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो को देखिए और इसको रिवाइज़ कीजिए, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टॉपिक है, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है गाइस तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए और चैनल पे नए हैं गाइस तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ओके। सो ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप मुझे कमेंट करके बताइएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ओके। तो आज के लिए बस इतना ही एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।